जीत ओई जीत ओई जीत पुतर ओई क्या हुआ है तुझे तब यह तो ठीक है ना तेरी पेबे डर्लिंग नहीं नहीं कुछ भी तो नहीं हुआ पहले ये बता कि तू था कहाँ तुझे पते है रानो तेरा इंतिजार करके चली गी है ओई दुपहर को गया था तू और देख रात हो गी है दुपहर? मैं तो रेली? ये तो रात हो गी पेबे मैं ओई क्या हो गया तुझे ये किन ख्यालों में ख्वाया रहता है? पेबे मैं आपसे बादने मिलता हूँ लगते है रानों को लेके परिशान है अब बताओ जरा शादी रानों की है और होश इसके उड़े हूएं आप पर्फिम कों सा लगाती है? पर्फिम्रों को लेकाता है येप नड़ बतादान खुझे अजय को लेके मिलता रहता है इसके लेकाता है येष्या रहता है अपस्पी अज़ग रहता है और आपस्वीट दोस्वीट झाल झाल बेबे बेबे जरा बताईए कि यह डेकुरेशन कैसी लगए वो जो मैंने नेट पर देखा था ना वैसा तो बिलकुर नहीं है क्या बेबे आप दे बात तो पूरी होने दे यह देख यह ग्रीन रेड और जो लाल वाली है न यह तो कॉमर रंग है यह है और्किट बहुत अच्छा है आये रमेज जी बल राज वीर जी है अटी जी पापा जी तो स्टेडी रूम में बुला दू नहीं मैं वही मिल लेती हूं ठीक आये रमेज जी बहुत या बात है कोई बात हुई है क्या इतने गवराईय क्यों लग रही हो बेवे आप भी हो बात करने है क्या हुआ क्या है परजाई जी वो बात ये है वीर जी मुझे लगता है रानो इस रिश्टे से खुश नहीं है मुझे लगा आपको ये वही अगर ऐसे कोई बात होती तो बता देती हमको मैं भी यही सोच रही थी कि वो हमसे कह देगी और वो अपने मन की बात हमसे कह ही नहीं पा रही है वीर जी हम जो कुछ भी कर रहे हैं और से पूछ की कर रहे हैं तो कर रहे हैं वीर जी लेकिन वो सिर्फ हमारी खुशी के लिए हां में हां कर रही है दरसल उसके मन में कुछ और है क्या क्या रही हैं आप मैंने भी उससे कुछ परेशान देखा था और सोचा शायद शादी की वजह से नर्वस है लेकिन कल रात कल रात हुछ जिस तरह मुझसे लिपट कर रोई मेरा तो दिल ही बैठ गया जै समझ गी समझ गी कि कोई बात है जिसे वो मन में तबा कर बैठी है और वो बोल नहीं पा रहे कहीं ऐसा तो नहीं कि जादी हो रही है जा रही है तो एमोशनल हो रही हो नहीं वीर जी मैं मा हूँ उसकी उसके आंसों को समझती हूँ वो इसलिए नहीं रो रही कि वो एक घर या हमें छोड़कर जा रही बलकि वो इसलिए रो रही है क्योंकि क्योंकि कुछ और है कुछ और है जिसे वो खोना नहीं चाहा दी वो बच्चपन से इस खर में पली बढ़ी जीत उसकी बच्चपन का दोस्त है तोनों साथ खेले, स्कूल गए, फिर कॉलेज और जीतो, पुत्र तो क्या कहना चाहरी है बेबे, रानू, रानू जीत, मेरा मतलब है जीत रानू दोस्त है, ना मानता हूँ वच्पन के दोस्त है, साथ में पले बढ़े लेकिन अब जीत के लिए पूरी जिन्दगी ऐसे बैटी चो नहीं रहेगी ना शारी करके जाने ही पड़ेगा ना रानू को यही तुम्हें समझाने की कोशिश कर रही हूँ वीर जी कि रानू के लिए जीत सिर्फ एक दोस्त नहीं बलकि दोस्त से कहीं ज्यादा है मुझे पहले भी इस बात का एहसास था लेकिन मैंने नजर अंदास कर दिया लेकिन कल उसके आँसों ने वो बात कह दी जो वो खुद अपने मूँ से नहीं कह पा रही थी वीर जी वो सिर्फ इसलिए रो रही थी क्योंकि वो जीट से बिछड़ना नहीं चाहा थी मुझे कल रात भर इस बात का अफसोस रहा मैं अपनी बेटी के मन की बात नहीं जान पाई लेकिन जिन्दगी बार इस बात को लेकि दुखी नहीं रहना चाहती कि मैंने जानते हुए भी अपनी बेटी को उसकी खुशिया नहीं दी अब आप ही बताए यह सब जानते हुए मैं उसकी शादी शेखर से कैसे कर दूँ अब बोल अब क्या चाहता है तो अब भी चुप रहू हुमें रित्तु उत्तर दरसल गलती हमारी है हमें ये बात पहले पता थी कि रानो जीत को पहुच आती है मालूम था ये अगर मालूम था तो आपने मुझसे कहा क्यों नहीं आपकी आँखों में हमारे लिए आसू शुक्रिया हम मेंदूख आपकी अपना सभी आपकी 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 तरहां के प्राक्टेस कर रहा हूँ है लेकिन जी जले तो गभी ऐसा नि किया अब आप ही बताएं वीर जी। यहामे क्या करना चाहिए यह चानते हुए भी। इंग अभी रानो शेकर से शादी करके खुश नहीं रहेगी। उसे इस शादी के लिए मनाना चाहिए याँ नहीं नहीं, सवालें नहीं उठता है। अमारे लिए प्राणों की खुशी से बढ़तर खुश नहीं है पर जाएजी। और अगर वो इस शादी से खुश नहीं है, तो नहीं होगी ये शादी। मैं सिर्फ ये सोच रहा हूँ के प्राणों और जीत। जीत राणों की पसंद है, वीर जी। लेकिन मैं ये भी आपसे कैसे कहूँ कि आप राणों को अपने घर की बहु बनाएं। हो सकता है आप लोग राणों को जीत के काबिल ना समझते हैं। शायद यही सोच कर आप लोगोंने… कैसी बाते कर रहे हैं तो। यहां तो उल्टे है। बल्कि परताब जीत को राणों के लाइक नहीं समझता। और जायजी आप तो जानती हैं। मैं राणों के मामले में किसी भी तरह का कोई लिए कॉम्प्रमाइज नहीं कर सकता हूँ। और आप लोग कुछ भी गहें मुझे आप भी लगता है कि जीत जो है वो राणों के लिए कॉम्प्रमाइज ही है। सटल्ट है ने, गमाता दमाता नहीं। वो दे ही क्या सकता है राणों को। खुशियां। खुशियां दे सकता है। जो सिंदकी जीने के लिए ज़रूरी है। और यह खुशी मैंने राणों की आँखों में जीत के लिए देखी है। फिर माँ को भी क्या चाहे। उभी यही चाहती है कि उसकी बेटी खुश रहे। अगर आप लोगों को एतराज ना हूँ। और अगर आपको राणों पसंद हो तो मैं इस घर की बहु के लिए जीत के लिए अपनी बेटी राणों का रिष्टा रखते ह। क्या आपको मन्जूर है। क्या हुआ गज क्या हूँ। सब्सक्राणों फिस की बेंकरी क्या मोरेक रेखति विए क्या हुआ एंग क्या शाओ यॉआ क्या है लिएम Bitcoin घ्लेूस क्या क्या पत्यूल प्रामब कजी अप्राफ। मैं जानता हूँ आप यही पे हैं आपकी गाड़ी बहार ही खड़ी है और आपके पर्फिम भी खुश्पू भी आ रही है प्लीज बहार आये ना आप छुप क्यो रही है मुझसे आपके घर में भी आपसे मिलने का इंतिजार करना पड़ेगा बस करिये ना मिका जी बंद करिये इंतिजार कराने का खेल एक एक बुझे चुप कर चुपाने की आदत नहीं है जो बात होती है साफ बूपे कहता हूँ और आज आज भी कोई कोई बहुत दूरी बात करने आए पता नहीं पता नहीं क्या होगे मुझे आपसे मिल अब आप अब आज दूरी और मैं पागलो की तड़ बार-बार यहाँ चलाता हूँ आपसे मिलने जबकि मैं जानता भी आपको ठीक से अज़ नियारा, चाहिए अज़ गया मुझे? जाना कहीं चाहताँ, कहीं और पहुच जाताँ सोचना कुछ चाहताँ, कुछ और सोचने लगताँ आप, आप पेरे दिमाग से भार ही नहीं निकलती? आपका ये पर्फ्यूम जैसे, जैसे चिपक गया है मेरे साथ जाहे जितनी ही भी दूर हूँ इसी खुश्बू, मुझे खीच की यहां ले ही आती है आप सुन रही हैं, क्या गह रहा हूँ? आपके ख्यालों में, किसी ग़र को सुन भी नहीं पाता ये आखे, एक बर जब आपको देख लेती है तो जैसे, जैसे सब कुछ भूल जाती है अनाखों से पानी निकलने लगता है और मैं उसी में डूब जाता हूँ तब कुछ भूल जाता हूँ क्या हो रहे मेरे साथ, अनामिका जी? बाहर आईए मेरे सवालों का जवाब दीजिए अनामिका जी? अनामिका जाता हूँ अनामिका जी? अनामिका जी? मैं जाता हूँ मैं जाता हूँ मैं जाता हूँ अपना नमबर शोड़के जारा हूँ आपकी टाइरी में पीस कॉल कीजेगा इंतिजार करूँगा अनामिका जाता हूँ तो अनामिका जाता हूँ अजय को प्रवाब करें लोड़ कर दोब एक जए झाल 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 झाल